आज मैं लेके आई हूँ egg korma की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो प्याज ले लिया जिसे हमने स्लाइस में कट किया है।
यहाँ पे हमने थोड़े से साबुत गरम मसाला ले लिया है, जिसमें एक बड़ी इलायची, चार छोटी इलायची, चार काली मिर्च और चार लौंग ले लिया है। साथ में हमने एक चम्मच जीरा लिया है। अब हम चार चम्मच दही लेंगे। इस दही में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से मिला लें। तो ये देखिए दही और मसाले अच्छे से मिल चुके हैं। इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पे हमने चार से पाँच चम्मच तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। तो तेल जब अच्छा सा गर्म हो जाए तो हम इसमें प्याज डालेंगे और प्याज को हमें तेज आंच पर फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। तो इस प्याज को लगातार चलाते रहें और गैस को तेज़ी रखें। ध्यान रहे प्याज जले ना। तो जब तक प्याज फ्राई होगा हम इधर देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने छः अंडे उबाल लिया है, इसमें हमने थोड़े थोड़े कट लगा लिए हैं। तो ये देखिए प्याज फ्राई हो गया, तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे प्याज को एक प्लेट में निकाल लें। प्याज को प्लेट में निकालने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। अब हम बचे हुए तेल में एक चौथाई चम्मच हल्दी, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे हल्का सा मिला लेंगे। अब हम इसमें उबले हुए अंडे डालेंगे और इसे दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो जब तक अंडे फ्राई होंगे तब तक हम इधर मिक्सर जार में थोड़ी सी अदरक, पाँच से छः कलियाँ लहसुन और फ्राई किया हुआ प्याज डालेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए अंडे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं।
तो हमने सारे अंडे को निकाल लिया। अब हम फिर से इस तेल में साबुत गरम मसाला डालेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें मसाले डालेंगे तो गैस को बिल्कुल ही स्लो कर ले, नहीं तो दही फट जाएगी। साथ में हम थोड़ा सा पानी भी डालेंगे इसे धो के और इसे हम स्लो आंच पे एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इसे स्लो आंच पे एक मिनट के लिए फ्राई कर लिया। अब हम इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे मीडियम आंच पर। तो ये देखिए हमने इसे फिर से दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया। तो अब हम इसमें प्याज वाला पेस्ट डालेंगे जो हमने बना के रखा था। इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें, इसे अच्छे से मिला लें। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो यहाँ पे हमने डेढ़ से दो चम्मच नमक डाल रहे हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम इसे ढक के पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। तो बीच बीच में एक से दो बार चला लें ताकि मसाला जले ना। तो देख सकते हैं हमने इसे पाँच से सात मिनट के लिए पका लिया। अब हम इसे तेज आंच पे एक मिनट फ्राई करेंगे। इससे मसाला बहुत ही अच्छे से फ्राई होगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो देख सकते हैं मसाला बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो बस अब हम इसमें एक से डेढ़ कप पानी डालेंगे। तो ग्रेवी को आप अपने हिसाब से रखिए, जैसा आपको ग्रेवी पसंद हो।
अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला और थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे। इसे एक बार चला लें। अब हम इसमें फ्राई किया हुआ अंडे डालेंगे। अंडे डालने के बाद इसे मिला लें और ढक्कन ढक के दो से तीन मिनट के लिए पका लें। तो बस अंडा कोरमा बनके तैयार है। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ या फिर चावल के साथ सर्व कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ, तब तक बाय बाय।